अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पर वेलकम कहती हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर हम जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं that is the Rape of The Lock which is written by Sir Alexander Pope. हम लोग इस पोएम का लाइन बाय लाइन एनालिसिस कर रहे हैं। प्रीवियसली हम लोगों ने हमारा कैंटो 3 कंप्लीट कर लिया है। मीन्स टू से दैट हम लोगों ने लाइन नंबर 468 तक अपनी पोएम को डिस्कस कर लिया हुआ है, कवर कर लिया हुआ है। आज के लेक्चर के अंदर हमारा कैंटो 4 हम स्टार्ट करने वाले हैं, यानी हम लाइन नंबर 469 से अपनी पोएम को प्रोसीड करेंगे। और अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं सुने तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करके उन लेक्चर्स को अप्रोच कर सकते हैं। क्लियर? तो एनी हाउ टाइम को वेस्ट किए बगैर आज का लेक्चर शुरू करते हैं। लेक्चर शुरू करने से पहले if you are new to our channel then please subscribe it. हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, दुआओं में खास याद रखिएगा। लेट्स बिगिन। तो टेक्स्ट देखें। But anxious cares the pensive nymph oppressed. Anxious cares मतलब कि ओप्रेसिव थॉट्स, जिसके अंदर सब्जुगेटिव थॉट आए, आपको तकलीफ वाली थॉट्स आए, ठीक है। और पेंसिव मतलब मेलनकली, दुख होना। और निम्फ मैंने आपको बताया था फैशनेबल लेडी है, यानी कि बेलिंडा, ठीक है। तो यहाँ पे कहा गया लेकिन वो जो बेलिंडा थी वो दुख के अंदर खोई हुई थी, दुख भरी सोचों में खोई हुई थी, क्योंकि इसके साथ क्या हुआ था, कैंटो 3 में हमने देखा था इसके जो लट थी वो काट दी गई थी, बैरन ने इसकी लट को काट दिया था। और अब क्या है, ये पेंसिव थॉट्स के अंदर इंडल्ज है, यानी कि दुख भरी मेलनकली के अंदर इंडल्ज है, कंप्लीटली पिस्ड ऑफ है, एंग्री है और अपसेट हो चुकी हुई है। उसके बाद क्या है, and secret passions laboured in her breast. कहते हैं इसकी ब्रेस्ट के अंदर सीक्रेट पैशंस रेज्ड हो रहे थे। फिर कहता है not youthful kings in battle seized alive. अब यहाँ पे डिफरेंट चीज़ों के बारे में बताया जाएगा कि जगहों के अंदर क्या क्या होता है, क्या क्या चीज़ें तकलीफ देह होती हैं, लेकिन वो चीज़ें बेलिंडा को तकलीफ नहीं देंगी। कहता है आ, क्या कहा था, not not youthful kings in battle seized alive. कहता है जब नौजवान शहजादे जो होते हैं वो बैटल्स में जाते हैं और उनको कैदी कर लिया जाता है, उनको प्रेजेंट कर लिया जाता है। कहता है ना वो नौजवान शहजादे जो जंगों में जिंदा कैद हो जाते हैं। फिर है not scornful virgins who their charm survive. ना वो काबिल नफरत लेडीज जो अपनी ब्यूटी से महरूम हो जाती, जिनसे उनकी ब्यूटी ख़त्म हो जाती, ख़त्म हो, उनकी खूबसूरती दूर हो जाती है, वो मज़ीद खूबसूरत नहीं रहती। Not ardent lovers robbed of all their bliss. ना वो लवर्स जो मोहब्बत की खुशियों से महरूम हो चुके हैं, ठीक है, जिनके पास लव की ब्लिस नहीं है, खुशियाँ नहीं हैं। Not ancient ladies when refused a kiss. ना वो बूढ़ी औरतें जिनका ख्याल करने के लिए कोई तैयार नहीं है, जिनको किस लेने के लिए कोई तैयार नहीं है। फिर है not tyrants fierce that unrepenting die ना वो टायरेंट जालिम, जुल्म करने वाला। कहते हैं ना वो जुल्म करने वाले लोग जो अपने गुनाहों पर तौबा किए बगैर मर जाते हैं। Not Cynthia when her manteau pinned awry कहते ना चाँद की देवी, सिंथिया बेसिकली चाँद की देवी को गॉडेस ऑफ़ मून को कहा जाता है। तो जो सिंथिया है, जो गॉडेस ऑफ़ मून है, जब उसके कपड़े बेतरतीब डिसअरेंज्ड हो जाते हैं और उस डिसअरेंज्ड होने पे सिंथिया को गुस्सा आता है, लेकिन कहती है, वो जो गॉडेस ऑफ़ मून है सिंथिया, जब उसके कपड़े भी बेतरतीब हो जाते हैं, तब भी बेलिंडा को इतना बुरा नहीं लगता, इतनी तकलीफ़ नहीं होती, दुख नहीं होता। Ever felt such rage resentment and despair कि जब उसके कपड़े बेतरतीब डिसअरेंज्ड होते हैं सिंथिया के तो उसे बहुत गुस्सा आता है, वो बहुत नाराज़ होती है, वो अपसेट हो जाती है, वो मायूसी का इजहार करती है। बल्कि ना सिर्फ़ वो मायूसी का इजहार करती है, बल्कि सबने उसके ड्रेस के डिसअरेंज्ड होने पे मायूसी का इजहार किया था। As though sad virgin for the ravished hair कि इतना गम, इतना दुख कभी भी किसी ने नहीं किया जितना कि बेलिंडा को कहा जा रहा है सैड वर्जिन कि तुमने अपने इस बालों के कटने पर तुमने अफसोस किया है। ठीक है, यहाँ पे इन्होंने एनाफोरा को यूज़ किया। एनाफोरा मतलब अगेन एंड अगेन स्टार्टिंग पे सेम वर्ड्स रिपीट हो रहा है, note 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 note. ठीक है, एनाफोरा की फिगर ऑफ स्पीच यूज़ की गई है और कहा गया कि इस टाइम पे भी किसी ने इतना दुख नहीं किया, इस टाइम पे भी किसी ने इतना दुख नहीं किया। यहाँ पे कंपेयर किया गया बेलिंडा के दुख को, उसकी ग्रीफ को, उसकी मेलनकली को बाकी के दुख के साथ। कहा गया कि जितना दुख, जितना पेन तुमने खुद अपने इन रेविश्ड हेयर्स के ऊपर, यानी कि बालों के कटने के ऊपर फील किया। अब बेलिंडा बहुत ज़्यादा अपसेट है, उदास है और उसके पास सिल्फ्स भी मौजूद थे, लेकिन अब हुआ क्या? फॉर that sad moment, इस उदास के मोमेंट पे, इस सैड मोमेंट पे, when the sylphs withdrew, sylphs चले गए। अब जब सिल्फ चले गए तब क्या हुआ? And Ariel weeping from Belinda flew, Ariel भी रोते हुए बेलिंडा को छोड़कर चले गए। अब एरियल कौन था? बेसिकली वो सिल्फ जो कि बेलिंडा की प्रोटेक्शन कर रहा था हर एवल डीड से, हर चीज़ से, हर बुराई से। लेकिन अब हुआ क्या कि जब बेलिंडा के साथ ये इवेंट हो गया, इस हैपनिंग के बाद जब बेलिंडा बहुत उदास हुई, सब सिल्फ पे चले गए और एरियल भी रोता रोता बेलिंडा को छोड़कर चला गया। कहाँ गया? Umbriel, a dusky melancholy spirit.
एरियल भी बाकी सिल्फ के साथ गया तो यहाँ पे अम्ब्रियल हमारे पास एक नोम आ गया, ठीक है G N O M E spelling है। अ डस्की यानी कि डार्क कलर उसका मेलनकली स्पिरिट ये भी पूरे दुख से भरा हुआ है कि ये एक ऐसा स्पिरिट है, जब ये कहीं भी जाता है तो वहाँ पे जो रोशनी है वो भी अंधेरे के अंदर बदल जाती है। और ये अब केव ऑफ़ स्प्लीन के पास जा रहा है ताकि और भी ट्रबल क्रिएट हो यहाँ पे। देखिए क्या कहते हैं जी अम्ब्रियल अ डस्की मेलनकली स्पिरिट तो अम्ब्रियल एक डार्क चेहरे वाली गमज़दा सी लगने वाली रूह स्पिरिट रूह as ever lit the fair face of light जो अपने ब्लैक कलर से इर्द गिर्द की जितनी भी रोशनी होती है उसको भी अंधेरे में बदल देती है। Down to the central earth वो सेंट्रल अर्थ में नीचे की तरफ़ गए, वो स्पिरिट वो रूह his proper scene proper scene मतलब मुकम्मल रहने की जगह, जहाँ पे वो परमानेंट रहती है, वो रूह। Repair to search the gloomy cave of spleen वो एक गमगीन केव ठीक है, ऐसी केव जहाँ पे सिर्फ़ सोरो है नो हैप्पीनेस उस केव की तलाश में निकली जहाँ पे गॉडेस ऑफ़ सिप्लीन रहती है, ठीक है, गॉडेस का नाम है सिप्लीन, वहाँ पे रह, रहती है, तो वो उसको तलाश करने के लिए गई, वो स्पिरिट, वो रूह। और ये जो जगह थी ना जहाँ पे केव ऑफ़ सिप्लीन है, वो जगह इतनी ड्रेडफुल थी, वहाँ पे कभी भी कोई प्लेजेंट हवाएँ जो थी ना कभी भी नहीं चली थी, ये डार्क प्लेस थी। और इसके अलावा यहाँ पे हमेशा ईस्टर्न विंड चली है जो कि एक ड्रेडफुल ईस्टर्न विंड है, और इस केव के अंदर कभी भी हवा भी नहीं पहुँच सकती थी। और जो अम्ब्रियल है ना, यानी कि स्पिरिट जो है, ये रूह जो है, ये वेपर की फॉर्म में गई थी इसके पास, स्प्लीन के पास, इस केव के अंदर। नेक्स्ट लाइंस देखें। Swift on his sooty pinions flits and gnomes. यहाँ पे पिनियंस बेसिकली विंग्स को कहते हैं, सूटी यानी कि डार्क लाइक सूट। तो कहते हैं वो जो है ना स्पिरिट, वो रूह जो है ना अपने काले परों के ऊपर उड़ कर इस गार की तरफ गई थी, सॉरी हाँ इस केव की तरफ गई थी, गार की तरफ गई थी। And in a vapour reach the dismal dome. Vapour basically कहते हैं ना बुखारात बनना, जब पानी के ऊपर धूप पड़ती तो वो बुखारात बन के हवाओं में उड़ जाता है उसको, तो कहते हैं वेपर की फॉर्म में गई और वेपर की फॉर्म में उड़ती हुई उस डिसमल यानी कि ख़तरनाक खौफनाक डोम यानी कि गुंबद, उसी केव के लिए यूज़ किया गया, वहाँ पे पहुँची थी ये spirit.
Nor cheerful breeze this sullen region knows कहते इस जो सॉलन रीजन है, ये जो खौफनाक इलाका है, दुख भरा इलाका है, एरिया है, इस एरिया में कभी भी कोई भी खुशगवार, कोई भी प्लेजेंट ब्रीज जो है ना, वो कभी भी नहीं गुजरी थी। The dreaded east is all the wind that blows यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ खौफनाक ड्रेडेड ईस्ट विंड चलती है, यानी कि मशरकी हवा चलती थी, बस। Here is a grotto sheltered close from air grotto कहते हैं केव को कि ये है वो केव, यानी कि अब जो अम्ब्रियल है, ये स्पिरिट ये केव तक पहुँच गई है। शेल्टर्ड क्लोज फ्रॉम एयर यहाँ पे हवा का कोई नामो निशान नहीं, यहाँ पे हवा कहीं पे भी पहुँच नहीं सकती, कहीं से भी पहुँच नहीं सकती। और सप्लीन इस केव के अंदर हवा से महफूज होकर बैठी थी। And screened in sheets from day's detested glare day's detested glare मतलब सूरज की जो रोशनी होती है ना डिटेस्टेड ग्लेयर वो उसको बुरी लगती है डिटेस्टेड नफ़रत वाली लगती है। तो कहते हैं इसने सूरज की जो नफ़रत भरी रोशनी है, उससे भी बचने के लिए शेड्स यानी कि पर्दे लगा रखे थे स्क्रीन्स इन शेड्स ठीक है, पर्दे लगा रखे थे। मींस जिस केव के अंदर ये है, ना वहाँ पे हवा है, ना वहाँ पे रोशनी है। She sighs साई होता है आह भरना। Forever on her pensive bed pensive melancholic bed वो हमेशा अपने बेड के ऊपर लेटी साइंग और वीपिंग करती रहती थी। फिर है pain at her side the megrim the megrim at her head megrim कहते हैं हेडेक को, सर दर्द को। और यहाँ पे पेन और मर्जरिम जो है बेसिकली दोनों स्पिरिट्स के लिए यूज़ किया गया है। और बताया गया है कि इसके एक साइड पे एक और स्पिरिट खड़ी थी जिसका नाम पेन है और वो उसको पेन दे रही थी। ठीक है ऑन the other hand इसके दूसरी साइड पे एक मर्जरिम नेम की स्पिरिट खड़ी थी जो कि हेडेक कॉज करती है लेडीज़ के अंदर। तो it means यहाँ पे ये बताया गया कि इसकी जो बोन्स हैं उनमें भी पेन हो रहा था बैक के अंदर और इसके सर में भी दर्द हो रहा था। ठीक है, और ये सर दर्द और ये बैक में पेन क्यों हो रहा है? मेजरिम जो है वो हेडेक क्रिएट कर रही है और पेन जो है, पेन अगेन एक स्पिरिट है, मैंने आपको बताया अभी अभी, वो इसके बैक के अंदर पेन क्रिएट कर रही है। अब इसके बाद नेक्स्ट लाइन देखें which is line number four ninety three उसमें कहा गया है टू हैंड मेड्स हैंड मेड्स मतलब वर्कर्स काम करने के लिए जो होती हैं। Wait the throne alike in place कहते हैं यहाँ पर दो इसकी हैंडमेड्स थी जो इसकी खिदमत कर रही थी, लेकिन अलाइक इन प्लेस वो रैंक के लिहाज से सिपलीन के बिल्कुल बराबर थी। ठीक है, फिर अब but differing far in figure and in face लेकिन इनकी जो शक्ल सूरत थी बहुत मुख्तलिफ थी, यानी कि फेस और अपनी ये सूरत के लिहाज से बिल्कुल डिफरेंट थी सिपलीन से। But differing far in figure and face sorry ये मैंने बता दी line here stood you nature like an ancient maid तो बताया गया यहाँ पे एक ओल्ड जिसका नाम ओल्ड वुमेन जिसका नाम है इल नेचर, यूनेचर मतलब इल नेचर, ठीक है, वो भी खड़ी हुई थी। फिर उसके बाद बताया गया her wrinkled form in black and white arrayed, और इसके फेस के ऊपर जो है ना अरेड मतलब पूरा एक जाल बना होना, ब्लैक और वाइट कलर की झुर्रियाँ बनी हुई थी, उनका जाल बना हुआ था। With store of prayers for mornings nights and moans, इसके पास सुबह दोपहर और रात के लिए दुआओं का एक बहुत बड़ा स्टोर यानी कि ज़ख़ीरा था। अब मैं यहाँ पे एक पॉइंट हाईलाइट कर दूँ आपको कि हम बार बार सिप्लीन के बारे में पढ़ रहे हैं, तो सिप्लीन बेसिकली बॉडी का एक ऑर्गन होता है। तो अगर हम लोग बात करें फिगरेटिवली तो कहा जाता है सिप्लीन का मतलब होता है बैड टेम्पर, ठीक है, यानी कि बुरा टेम्पर वाला। और एटीन सेंचुरी के जो डॉक्टर थे उनका सोचना था कि इंसान के अंदर जितनी भी फिजिकल डिजीज़ होती हैं या प्रॉब्लम होती है जैसा कि डिप्रेशन, मूडीनेस, सैडनेस, इन सब का कॉज जो है ना वो सिप्लीन है, ठीक है। That is why यहाँ पे जो अभी गॉडेस की बात की जा रही है उससे उसका नाम सिप्लीन रखा गया है। क्लियर? और सिप्लीन के इर्द गिर्द जितना भी इन्वायरमेंट दिखाया गया वो डार्कनेस, डिप्रेशन, सैडनेस, यही कुछ दिखाया गया है अभी तक हम लोगों को। तो बताया गया कि ये सुबह क्या था हम पढ़ रहे, हाँ ये लाइन थी विद स्टोर ऑफ प्रेयर्स, कि सुबह शाम रात को ये बस दुआएं दुआएं हर टाइम इसके पास होती थी, लेकिन हर हैंड is filled, उसके हाथ भरे हुए थे, हर बोसम विद लैम्पोन्स, लैम्पोन्स कहते हैं अब्यूसिवनेस को, लेकिन उसका जो बोसम था, उसकी जो लाइक सीना था वो अब्यूसिवनेस से भरा हुआ था, वहाँ पर सिर्फ गालियाँ ही गालियाँ थी। Their affectionate, sorry, their affectation with a sickly man, ये स्क्रीन पे देखें टेक्स्ट यहाँ है, कहते हैं देयर अफेक्टेशन, वहाँ पे अफेक्टेशन खड़ी थी, ठीक है, इफेक्ट उसका नाम बुनावटी। अच्छा ये भी एक स्पिरिट है। विद ए सिकली मेन, यानी कि उसका रंग जो था उसकी अपीयरेंस बिल्कुल पेल थी। On the other hand shows in her cheek the roses of eighteen, कहते इसकी जो चिक्स थी उनके गालों के ऊपर अठारह साल की जवान लड़की जैसी सुर्खी थी, ठीक है, रेडनेस थी। प्रैक्टिस टू लिस्प, वो तितला कर बोलने की कोशिश करती थी। And and hang the head aside, और उसने अपना सर एक तरफ झुकाया हुआ था शर्म से, ताकि लाइक जब कोई लड़की शर्म और शर्म का इजहार कर रही होती है अपने चेहरे को झुका लेती है ना, बिल्कुल वैसे ही। Faints into air and and languishes with pride, अब उसको क्या थे, उसको फेंट्स यानी कि दौरे पड़ना, उसको दौरे पड़ा करते थे और वो बड़ी वीक सी थी और उसको अपने वीक होने पे बड़ा प्राउड फील होता था, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग जो वीकनेस है ना वो आपकी अट्रैक्टिवनेस के अंदर इजाफा करती है। फिर है on the rich quilt sinks with becoming woe, आने वाली बीमारी के ख्याल से वो कीमती कंबलों के अंदर पड़ी हुई थी। कौन? Affectation. Wrapped in a gown, और गाउन लपेट रखा था उसने फॉर सिकनेस, बीमारी के इजहार के लिए, एंड फॉर शो और दिखावे के लिए। तो यहाँ पे बताया गया है जी, अगेन यहाँ पे भी एटीन सेंचुरी का फीचर ही हाईलाइट किया गया कि जो अफेक्टेशन थी ना वो समटाइम अट्रैक्टिव दिखने के लिए फेंट यानी कि बेहोशी का वो इजहार करती थी, जैसे वो फेंट हो गई, उसको दौरे पड़ गई या फिर वो बेहोश हो गई है। और उसको अपने लग्जरियस बेड के ऊपर बड़ा प्राउड था और अपने लग्जरियस बेड को भी दिखाने के लिए वो समटाइम यानी कि दिखावा करने के लिए बीमारी का एक्टिंग करती थी, जैसे वो बीमार हो चुकी हुई है। और उसने एक गाउन पहना था जो कि बहुत एक्सपेंसिव था और वो एक बहुत एक्सपेंसिव कंबल के अंदर लेट जाती थी। फिर जी the fair ones feel such maladies as these, कहते हैं वहाँ पे अगेन उसी चीज़ को हाईलाइट किया है कि जो खूबसूरत लेडीज़ होती है ना, लड़कियाँ, तो वो भी समटाइम बीमारियों के अंदर मुब्तला हो जाती थी। मेलेडीज़ मतलब बीमारी, disease. When each new night dress gives a new disease, क्योंकि जब वो हर रात नया लिबास खरीदने पर नई बीमारी लग जाती थी। क्यों? नया ड्रेस पहना है तो बीमार होंगी, लोग देखने आएंगे इनके लिए, इनको, और उस जब उनको लोग देखने के लिए आएंगे तो ऑब्वियसली बात है नया ड्रेस पहना और बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा। क्लियर? तो यहाँ पे पोप ने एटीन सेंचुरी को भी क्रिटिसाइज़ किया, वहाँ पर जो विमेन थी उनको क्रिटिसाइज़ किया कि उनका भी यही सूरत हाल थी। तो जी लाइन नंबर 506 तक हम लोग हमारी टेक्स्ट कंप्लीट कर चुके हैं। आज हमारा लेक्चर यहाँ पे हम करते हैं एंड I hope कि आपको टॉपिक अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लाइन नंबर 507 से अपने टॉपिक को स्टार्ट करेंगे। वीडियो पसंद आए, वीडियो पसंद लाइक भी करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Stay tune with us, take care, thank you.